स्वागत है आपका Abhiclassesdoubt में। और आज आपका डाउट है कि वनों के कुछ अप्रत्यक्ष लाभों का वर्णन करें। वन यानी जंगल से हमें बहुत ज़्यादा लाभ मिलता है, तो आपको बताना कि उनसे कौन-कौन से लाभ हमें मिलते हैं और वो सारे आपको अप्रत्यक्ष लाभ बनाना है। प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष में क्या होता है? प्रत्यक्ष का मतलब होता है जो आपको सीधा प्राप्त होता है और अप्रत्यक्ष का मतलब होता है जो आपको सीधा प्राप्त नहीं होता है। फॉर एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि एक पेड़ है, अमरूद का पेड़ है, और उस अमरूद के पेड़ से अगर आप अमरूद को डायरेक्ट तोड़ लेते हैं तो ये इस तरह से प्राप्त लाभ को हम प्रत्यक्ष लाभ कहते हैं। लेकिन आइए आपके सामने हम कुछ अप्रत्यक्ष लाभ को बताते हैं। जैसे कि पहला है वर्षा। वर्षा जो है वो वनों के कारण ही होता है और ये एक अप्रत्यक्ष लाभ है। दूसरा, ये बाढ़ और मृदा अपरदन को रोकने में बहुत ज़्यादा सहायक होते हैं और ये भी एक प्रकार का अप्रत्यक्ष लाभ है। ये पृथ्वी की सुंदरता को बढ़ाते हैं और इस सुंदरता को बढ़ाने में सहायक है। ये वायु को स्वच्छ करते हैं, यानी कि हवा को साफ रखते हैं, जिससे हमें सांस लेने में तकलीफ नहीं होते हैं। ये ह्यूमस को मृदा में बनाए रखते हैं। ह्यूमस बहुत ही ज़्यादा आवश्यक चीज़ है, बहुत ही आवश्यक खनिज है, बहुत ही आवश्यक कह सकते हैं मृदा के लिए बहुत ही अति आवश्यक पदार्थ है, जो क्या करता है, मृदा को बहुत ही अधिक उपजाऊ बनाता है। तो ये सारे वो लाभ है जो हमें वनों से मिलता है और ऐसे लाभ को हम अप्रत्यक्ष लाभ कहते हैं। वनों से होने वाले प्रत्यक्ष लाभ की अगर बात करें तो वनों से हमें गोंद जो है वो प्रत्यक्ष रूप से मिलता है। साथ ही साथ वनों से हमें फल, फूल, सब्जियां, पेड़ों से मिलने वाली औषधियाँ, पत्ते, लकड़ियाँ, टहनियाँ, ये सारे वनों से मिलने वाले प्रत्यक्ष लाभ हैं। तो ये था आपके सवाल का जवाब, वनों से कुछ अप्रत्यक्ष लाभ का वर्णन करें। अपना अगला डाउट हमें जरूर कमेंट करें। Thank you.